बहादर गड के छोटुराम नगर में लोगों की घरों के बाहर गंदगी का अमबार लगा हुआ है जिस्ते की वहां के लोगों का जीना मोहाल हो गया है गंदगी और कूडा करकट से लोग बीमार हो रहे हैं साथ ही नगर निगम से कई बाद शिकायत भी की है लेकिन नगर निगम इस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है बहादर गड के छोटुराम नगर में लोगनार की जीवन जीने को मजबूर हो गए हैं तच्ची गलियों में जमा गंदा पानी ने लोगों का सांस लेना भी दुबर कर दिया है गंदे पानी की बद्बू और मच्छरों से लोग बीमार हो रहे हैं इसाने लोगों ने नगर परिशत से लेकर स्टीम पर इसकी शिकायत भी की है लेकिन कोई समधा नहीं किया गया सर घर से बाहर निकलते हैं घर में पानी बढ़ाया है बाहर पानी बढ़ाया है अब नगर परिशत की अधिकारी कह रहे हैं कि सभी गल्लियों का स्टर्वे करवाया जाएगा और जल्दी उनका निर्मान भी होगा परसनली विजिट करोगा इस चीज़ को जाके पतादे की कोलोनियों में गंदगी का सबसे बड़ा गर खाली प्लॉट होते हैं इनहीं में गंदा पानी और कूड़ा जमा होता रहता है जिसके की गंदगी और विमारियां पनकती है टीम फोकल सरीयाना के साथ बहादरुगर से पर्टीप खंखल की रिपॉर्ट